असलाम लेकुम डियरे स्टूडेंट्स कैसे आप सब उमीरे सब ख्यारियत से होंगे प्रॉफिट्स में ट्रेडिंग कर रहे होंगे वेलकम इनावर अकैडमी और आप सब को पता कि हमारी अकैडमी ओवराल दी पाकिसान आपको ट्रेडिंग सिखा रही है जो कि हम बेसिक से लेकर अडवांस तक आपको बिल्कुल जो है न अच्छे तरीके से गाइड करते हैं हमारी लाइफ क्लासिज में और आप लोग भी हमारी लाइफ क्लासिज लेकर जो हैन अपने प्रॉफिट में आ सकते हैं और डेली बिस्टिस पर जो हैना थर्टी से लेकर 50 डॉलर तक माशाला और यह प्रॉग्रेस हम आपको लाइफ दिखा सकते हैं आज बसी कली इस वीडियो को बनाने का जो मकसिदा वह यही है कि है स्टुडन की जुबान पर बूमेंड क्रेश बूमेंड क्रेश बसी कली क्या चीज़ा है इसके उपर आप कैसे प्रॉफिट कमा सकते हो ब कर्षक के अंदर आपके पास जो स्पाइक साती हैं वो सैल में अथिए अब बेसी कली हमारी इसके इसकी ज्टिकाहलन ने कर रहिए कि इसकी इसकी आप कैसे टरेड करते हैं और कैसे प्रॉफिट में आ जाते हो काफी स्टूडन्स में बोला कि सर्जी बूमेंड क्रैस की नहीं ताकि हमें पता चले कि इसके उपर हम कैसे प्रॉफिट में आ सकते हैं हम थोड़ इसी गाइड लेंदे इसके उपर हमारा एक बिसीकली प्रो लेवल का रिकॉर्डडिड को दिया और इसके लावा हम यह सोच रहे हैं कि इसको हम लाइव क्लासिस में भी जाना वो लेकर चलें तो आज इसके उपर हम तोरी सी डिसकेशन करेंगे और आपको बताएंगे कि आप इसमें कैसे प्रॉफिट कमा सकते हो तो सबसे पहले हम डिसकेश करते हैं बूम फाइव बैसिकली इक ऐसा पेर है बूम के जितने भी पेर्ज आइव फाइव हंडर्ड बूम वन थाउजन डन बूम घ्री हंडड हमेशा याद रखे हैं कि बूम को कभी भी आपने सेल नहीं करना जिन्दी की में पर पाले बांद दे कि आपने कभी भी भी बूम को जाना वो सेल न प्रिपया भी कमाया हुआ है और आलोस इससे जाता भी जो आना वह हाईस प्रॉफिट का रिकॉर्ड जो बनाने जा रहे हैं तो बिसीकली यहां पर आपके सामने सबसे पहले मैं आपको बताता चलू कि बूमेंड क्रेश के अंदर जो आप ट्रेड करते हो तो बूम के अंदर हैं बूम के अंदर और आपने इसमें स्पाइक्स करनी होती हैं यहां पर इसकी साइकॉलोजी अगर हम देखें जो स्टूडेंट्स इसके ओपर ट्रेड करना चाह रहा है और प्रॉफिट मैंना चाहते हैं एक तो हमारा एक प्रो लेवल का कोर्स हा मुझसे पर इसके बाद आपने क्या करना है मुझसे वो सीर नंबर शेर करना है मैं आपको वो रिकॉर्डिड कोर्स के लिंक्स परोवाइड कर दूँगा अब हम डिसक्रिप्ष करने जा रहे हैं इसकी साइकॉलोजी बिसकली बूम एंड क्रेश की साइकॉलोजी के हैं सबसे पहले हैं कि बूम को कभी भी सेल नहीं करना और क्रेश को कभी भी आपने बाय नहीं करना हमेशा यह चीज आपने माइड में रखनी है कि बूम को हमेशा बाय करना है अब आप लोगों इसको ट्रेड कैसे करना है इसकी साइकॉलोजी क्या दे कि सबसे पहली चीज यह कि आपने ज नहीं क्टे तो इसका मदलहब है कि आपको लॉस होने के चांस जादा होते है मोस्तलि जो च्रेडर्स होते हैं इनको ट्रेड नहीं करना ही वो ट्रेंड नहीं देखते पहले अगर आप society नहीं देखते तो आपको लॉस लॉस हो सकता है आपने सबसे पहले चीज़ जो कि है वो अपने ट्रेंड देखना है कि मार्किट में किस चीज़ का ट्रेंड आपके सामने आपने सबसे पहले क्या देखना है कि मार्किट में जो आना वो ट्रेंड किस चीज़ का है अब यहां पर देखें एक ऐसे लेवल चुक है mau पर देती है तो में मारकेट शैक्शन काईव और लवल चुक है ठीक है, boom में हमेशा spikes आती हैं buy की तरफ और आप इनको support से ही catch करते हैं आपने हमेशा confirmation के साथ entry लेने होती है, आप proper candlestick pattern confirmation लें और आप यहाँ पर profit कमा सकते हैं, आप जैसे यह boom 500 है, आप simple and simple इसके ओपर easily profit कमा सकते हैं सबसे पहले आपने trend चेक करना है आपको पता चला कि यहां पर बेसिकली मारे पास सब भी उपर से market नीचे की तरफ आ रही है sell trend है लेकिन यहां पर एक support level है और support minor हो या major हो market उदर spike देती ही देती है support पर आपने क्या करना है इस पर simple आपने अपना target profit रख लेना कि market basically आपको कै कैसे profit देगी आपने simple इस लेवल पर जब जाना तो आपने यहां पर अपनी entry ले लेनी है ठीक है exact आपने वेट करना है ठीक है wait for the right candlestick confirmation ठीक है जो लोग हमसे classes ले चुकिया उनको पता है ठीक है हम basically confirmation के साथ entries लेते हैं basically candlestick patterns confirmations होती है और इसके उपर भी इंशाला तल आप आपको working करवाई जाएगी आपने के करना proper entry लेनी है ठीक है proper जब आप entry लेते हो ठीक है आप Stop Loss Set करते हो क्लियर हो गया stop loss set करने के बाद अपना take profit set करते हो कि आपने कितना take profit रखना है उसके बाद आप लोग चेक करते हो कि हमने किस तरीके से इसकी entry लेनी है जब तक आप अपनी entry को schedule नहीं करते हैं अपनी position को आपनी चेक करते हैं कि आपने क्या position आप target कर रहे हैं कभी भी आप profit में नहीं आ सकते हैं आपने proper अपना stop loss अपना take profit जब वह आपने set करना होता है अब यहां पर हम जो चीज़ा expect कर रहे हैं कि यहां पर एक support level अगेन आ चुकिए और market बिसी के लिए आपकी यहां से बहे में आपको entry दे सकती है यहां तक spikes में तो हमेशां याद रखें कि अगर आप एक छोटी entry भी लेना चाहते हैं 15 टाइम फ्रेम पर ठीक है आपने support level का वेट करना है analysis आपने h1 यह 4 पर जाके करना है आपने exact level का वेट करना सबसे पहले ठीक है find the exact SNR levels major and minor ठीक है आपने कोई भी level देख लेना है चाहे वो major support है या minor support है आपने exact level टूरना सबसे पहले ठीक है इसकी psychology में आपको बता रहो उसके बाद आपने candlestick pattern evidence का वेट करना है ठीक है in case के अगर आप candlestick pattern evidence का वेट नहीं करते तो आपके पास आपके पास आपको पता है कि breakout भी हो सकता है अगर आपको breakout का नहीं पता तो आपको इन चीज़ों के लिए हमारी live report entry test in case के market अब इस लेवल पर ठीक है अब यहां पर suppose करें कि यह market इस लेवल पर जा रही है ठीक है आप यहां पर क्या करते हो कि इस लेवल से जानव एंट्री लेना चाह रहे हो ठीक है आप क्या करोगे कि आपने यह देखा कि market तो भी बिल्कुल नीचे है अब आपने test point retest basically is the best confirmation for the trade ठीक है जब आप confirmation होती है आपको कि हमने trade लेनी है उसके बाद आप entry लेते हो इस लेवल से clear हो गया तो आपने क्या करना है wait for the exact support level ठीक है बॉम को जब आपने trade करना है आपने एच वन के ओपर analysis करना है यह 4 के ओपर उसके बाद आप लोग ने trade करनी है यहां पर हम further check करते हैं अपना next pair को यह हमारे पास बूम 1000 आगी हमने बूम चाहाँ हो चेक किया दूसरा अब यहां पर द वीडियो देखें जिसमें मैंने बताया है wait trend की टाइप जिसमें आपको पताया है कि तीन टाइप के trends होते हैं ठीक है buy trend है sell trend है उसके बाद हमारे पास sideways trend है अब यहां पर देखिए basically market आपके पास buy trend में है ठीक है support level से market उठी है market purely buy trend में जा चुकी है market structure होता है जिसको हम सिखाते है live classes में market basically directly buy नहीं जाती market higher highs and higher lows बना कर जाना वह buy जा रही होती है मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में भी बता देता हूँ ताकि आपको buy structure का थोड़ा सा पता चल दे ठीक है market इस तरीके से जब higher high बनाती है उसके बाद market क्या करती है अपना low बनाने आती है ठीक है इस तरीके से market अपना higher low बनाती है उसके बाद again market जो अपना higher high बनाती है तो market structure को follow करते हुए जो है वो बाय जाती है market कभी भी straight forward बाय नहीं जाती अगर है market इस level पे current level पे आपके सामने मैंने दिखाया कि market इस level पे stand कर चुकी है तो अब आपको क्या करना चाहिए कैसे spike यहाँ पे catch करनी चाहिए हलांके market तो एक minor resistance level पे खरी है now wait for the breakout and retest breakout and retest is the best of the confirmation कि in case अगर यहाँ से breakout होता है ठीक है इस level से तो आप breakout का wait करेंगे breakout का जब आप wait कर लेंगे तो उसके बाद आप यहाँ पे जब एक retest point का wait करेंगे market कभी इस level को retest करती है तब आप easily spikes catch कर सकते हैं in case अगर market नीचे आ जाती है sell में ठीक है for example मैं यहाँ पर आपको बताता हूं कि market यहाँ पर sell में आ जाती है तो this is one of the best confirmation कि आपके पास trend line है trend line confirmation के साथ भी आप इसके उपर spikes catch कर सकते हो तो wait for the best analysis and best time frame ठीक है एक सी सोच लेती हो कि हमने स्को करना तो आप easily कर सकते हो हमारे पास यहाँ पर देखें जब इसकी psychology को हम study करते हैं बूमेड crash की जब हमें पता चलता कि BOOM crash की क्या psychology है तो इसके उपर हम easily trade कर सकते हैं देखना होता है कि psychology के इसके उपर हम basically trade किस तरीके से कर सकते हैं इसको हम देखते हैं इसका proper method अब इसके उपर हमने एक proper course बनाया है जैसे कि मैं आपको पहले भी discuss कर चुक हूँ आप उसको जाना हमारे life classes में भी ले सकते हैं हम movement crash life classes भी इंशाला तला conduct करवा रहे हैं तो यह देखें आपके सामने एक proper analysis मैंने किया अब वेट करेंगे ठीक है हमेशा एक चीज़ याद रखें कि आपके पैसों की कदर सिर्फ आपको है ठीक है अगर आप लोग अपने पैसों की कदर नहीं करते तो कोई भी आपके पैसो कि कदर हुद करनी है wait for the right confirmation for the right entry ठीक है अगर trade आप नहीं कर रहे तो हम basically trading psychology को पर भी students को काम करवाते हैं कि आप अगर entry नहीं लेते तो कोई ऐसा मसला नहीं है don't trade for the sake of trading trade ना करना भी trading होती है कि आप अपने account को किस तरह manage करते हैं अपना जो है वह आप risk management करते हैं ठीक है यह सब हम live classes में आपको सिखाते हैं आप लोग में सब कोई लोग students pro level की classes लेना चाहते हैं तो वो हमसे भी ले चुकते हैं ठीक है ले सकते है next आ जाते है crash के ओपर crash basically ऐसा basically pair है जिसके अंदर basically आपके पास जो spikes आती है वो हमेशा cell में आती है ठीक है बूम के अंदर buy में आती थी अब हम क्या करेंगे suppose करें यह level है इसमें स्पाइक सेल में आती है ठीक है जैसे मैंने आपको study किया अब हम trend चेक करेंगे देखें तो हमारे पास basically cell कहीं चल रहा है अब हमारे पास best entry है ठीक है best entry कौन सी हमारे पास यहां पर देख सकते हैं ठीक है इसको मत थोरा सा मजीद clarify करता हूं ताकि आपको clear हो यह देखें अब यहां पर H4 का यह टाइम फ्रेम है यहां पर मेरे पास trend line touch के ओपर एक अच्छी हासी spike आ सकती है यहां पर ठीक है अगर आप लोगों को बता हो यह लावल पर ठीक है यहां पच्छी हासी मेरे पास जोना हो spikes जोना हो आ सकती है ठीक है अब यहां पर इसके थोरा सा अगर हम देखें के मैं आपको थोरा सा मजीद फर्दर बता दूंकर यह लावल है यह वाला ठीक है आप यहां पर चेक करें यह trend line को टच करने वाली है ठीक है इस लेवल पर आपको easily जोना हो spike आ सकती है क्योंकि crash हमेशा cell में spike देता है and wait for the right confirmation जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ अगर आप right confirmation का wait नहीं करते तो आप घलत हो ठीक है wait for the breakout and greatest point अब यहां पर यह चेक करें breakout अगर किसी ने lecture study की है तो मैंने एक proper एक lecture दिया है कि breakout का कि breakout किस तरीके से होता है वो हमारा life classes में होता है अगर आप लेना चाहते हैं तो आप हमें जरूर इंशाला अपर रोज करें यह देखें एक breakout हुआ है और उसके बाद market ने क्या किया है retest तो breakout and retest is the best confirmation कि आप जब इसके ओपर entry लेते हैं जब आपने breakout and retest के ओपर entry ली अब यहां पे आप spikes catch कर सकते हैं ठीक है तो wait for the right confirmation, boom and crash बहुत इसी है trade करना बट हम analysis गलत कर रहे होते हैं हमारे पास इसकी psychology नहीं होती हम without any reason हम candles catch करने बाठ जाते हैं हमेशा याद रख लो candles के against आपके हैसल काम नहीं करता और आपने कभी भी candles catch boom and crash में नहीं करनी और सबसे बड़ी चीज़ यह है कि जब आप wait कर रहे होते हो unrealistic expectations का जो लोग कहते हैं कि हम 10 dollar deposit करके 50 dollar deposit करके जो है वो दो दिन बाद हम जो ना 1000 dollar पर पहुंच जाएंगे this is basically unrealistic expectations follow the proper money management plan money management plan एक ऐसे rules होते हैं ठीक है जो हमारे profits को maximize करते हैं और हमारे losses उनको minimize करते हैं यह basically ऐसा plan होता है कि जिसके ओपर हम काम करते हैं और हम profits में आते हैं इंशाला तला हम इसके ओपर आपको proper working करवाते हैं हमारी live classes में आप हमारे course में registered होके इसको सीख सकते हैं अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि basically आप जो proper money management plan को follow करते हैं इनकेस अगर आप movement crash को start करने जा रहे हैं तो आपके पस minimum equity 100 dollar से लेकर 500 dollar तक होनी चाहिए ताकि आपके पास proper trading plan हो एक आपका proper risk management हो proper आपका reward ratio हो जिसके आप लोग follow करो हमेशा एक चीज़ आपने consider करनी है आपने कि हमेशा ठीक है कि आपने proper money management plan फालो करना है अगर आपको किसी को अपना risk management नहीं पता money management नहीं पता तो आप हमारी live classes ले सकते हैं हमने यह सब चीज़ें completely explain की हुई है ठीक है तो यह आपका next pair हो गया उसके बाद हम अगर देखें इस level को ठीक है यह आपके सामने मैंने एक pair के उपर analysis किया हुआ अभी मैंने इसके उपर analysis किया था और अभी spike आ भी चुकी है अब यहां पर हमारा एक basically sell trend जाओ हो start हो चुक है यहां पर यह देखें एक sell trend में market जाओ आ रही है इस level पर यहां पर ठीक है आपने मैंने आपको हमेशा यह भी थोड़ा से भी बताया थोड़ी दर पहले कि जो crash होता है इसमें हमारे पास sell में spikes साती है और हमेशा हमने sell trend को prefer करना है कि हम sell trend में trade करें ठीक है मैंने आपको एक चीज़ बताई है कि आपका spikes में जो है वो SL उपर candles पर लगा सकते हैं लेकिन जब आप candles catch कर रहे होते हैं तो spike against SL काम नहीं करता आपने कभी भी candles catch नहीं करना ही never never ever आपने कभी भी boom को sell नहीं करना और crash को बाए हमेशा जब आपने trade करनी है तो crash को आपने sell करना है क्योंकि crash में sell में M1 के ओपर आपके पास spikes आती है easily कैसे कर सकते हो आपके पास market में trend है ठीक है आपके पास confirmation है ठीक है आपके पास trend है आपको पता है कि market में sell market आ रही है और अब easily आप इसके ओपर entry ले सकते हो तो यह basically movement crash की psychology होती है हमारी mistakes यह होती है कि हम कभी भी अपने गलती admire नहीं करते हम अपनी mistakes को कभी भी नहीं कहते है कि हमने जनावों कोई गलती किया हमारा सबसे पहले यह काम होता है कि जो चीज हम इसी काई गया हम इसके ओपर follow up दें हमारा basic यह होता है कि हमने यह देखना होता है कि भई हमने जो mistakes कि हैं उनको हम follow करें और उनको follow करके उनको वर्किंग करें ठीक है जब तक हम अपनी mistakes के उपर काम नहीं करेंगे हम कभी भी कामयाब नहीं हो सकते अब यहां पर देखें perfect entry है जो कि मुझे इंचालाद आला expected है कि यहां तक market जावो sell जा सकती है ठीक है तो यहां पे अगर आप देखें यहां तक ही marketing चलाएगी तो आप इसके उपर कितनी जादा spikes catch कर सकते हैं but you just need to know the exact levels support and resistance ठीक है अगर आपको नहीं पता है इस चीज़ों का तो आप हमारी live classes में registered हो सकते हैं so that is basically boom and crash psychology ताकि आपको पता चले कि आप इसको किस तरह trade करते है है आपने exact level पर सबसे पहले trends check करना है ठीक है trend चेक करने के बाद आपने क्या करना है कि यहां पे आपने find exact SNR levels ठीक है after that आपने क्या करना है कि find breakout and readers ठीक है इफ अब यहां पर देखें यह एक level पर Spike आई है ठीक है यहां पे मैंने आपको भी बताया भी था हो देखें उसी level पे स्पाइक आपी चुकिया यहां पे अब यहां प्याइब स्पाइक आईये वेट फर दे केंफरमेशन आप यहांपे पाइक एंटि रह सकते हैं सो वैल्कम इन आवर लाइव क्लासिज अगर आप लोग इंचला कला हमारी लाइव क्लासिज में रुष्टर होना करते हैं तो आप हमें बिल्कुल इजिली अप्रोज करके हमारी लाइब क्लासिस ले सकते हैं ठीक है थाइंक यू सो मच अलाफिज यह हमारा भूमेंट क्रेश की साइकॉलोजी का लेक्चर तर थाइंक यू अलाफिज